अब बात कर रही हैं तो जवाब भी सुन लीजिए Sudhanshu त्रिवेदी जी, वो आपको कश्मीर याद दिला रही हैं और देश के भीतर भी बहुत जवाब सुन लीजिए ना मोना
स्टिक करना चाहती हूँ जो कि Afghanistan.
देखिए, नहीं नहीं,
आलम, अब सवाल खड़े कर दिया है।
जी जी जरूर जरूर सुनाइए।
देखिए, आपने कहा कि आजादी की बात, पहली बात तो आपको मुस्लिमों की बात करनी हो तो मैं फिर आपको सिर्फ यही कोट किए देता हूं कि सिर्फ किसी भारत के व्यक्ति ने नहीं कहा ना, बीजेपी के व्यक्ति ने कहा। मार्क टिली बहुत बड़े पत्रकार हुए बीबीसी के, जो 26 साल हिंदुस्तान में रहे, उन्होंने 22 सितंबर 2019 को द इक्वेटर मैगजीन में लिखा है कि हिंदुस्तान के मुसलमान सबसे लकीएस्ट हैं, दे आर द लकीएस्ट। क्यों? उन्होंने लिखा चूंकि वो अपने मजहब में जैसे चाहे इबादत कर सकते हैं। उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि मैं दिल्ली के निजामुद्दीन एरिया में रहा, एक तरफ हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह और उसके सामने तबलीगी जमात का ऑफिस था। उन्होंने कहा कोई मुस्लिम देश होता तो 26 साल ये दोनों एक साथ नहीं रह सकते थे। ये इसलिए हिंदुस्तान के मुसलमान सबसे लकी हैं कि वो यहां पर रह सकते हैं। अब ये बताइए, हमारे जमाने में जहां सूफी मजारें होती थी, सूफियों के चार सिलसिले थे, नक्शबंदी, सोहरावर्दी, चिश्ती और कादरी। आज कितने बचे कश्मीर में, कितने बचे Afghanistan में और कितने बचे पाकिस्तान में? बताइए। सब कुछ तो खत्म हो गया। चाहे बड़े से बड़े गायक रहे हो, फनकार रहे हो या शायर रहे हो, अब कितने होते हैं पाकिस्तान में? यहां तक कि अगर बॉलीवुड के भी एक्टर होते हैं तो हमारे यहां के हैं जिनके दीवाने आपके यहां से लेके और मिडिल ईस्ट तक लोग हैं, चाहे सलमान खान हो, आमिर खान हो, शाहरुख खान हो या दिलीप कुमार हो। आपके यहां कौन पैदा हुआ भाई? जब एक बार आप अगर इस तरह की टेररिज्म की चीजों पे आ जाते हैं ना, तो सब कुछ खत्म हो जाता है। जबकि हकीकत में आपका ब्लड तो वही है जो हम लोगों का था, बाई रेस तो वही है, फिर भी एक तरफ बर्बादी का मंजर और एक तरफ खुशहाली का मंजर। आपके यहां ओसामा बिन लादेन पकड़ा जाता है जो दुनिया का सबसे बड़ी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अलकायदा का चीफ है, और दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर की कंपनी माइक्रोसॉफ्ट का चीफ सत्य नडेला हमारे यहां से आता है, गूगल का चीफ हमारे यहां से आता है सुंदर पिचाई, और बड़ी बड़ी कंपनियों को उस पर नहीं, पेप्सी की सीईओ।